नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
भारत बनाम दक्षिण अफ्रीका के लिए Ranchi में टिकटों की बिक्री शुरू। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच वनडे सीरीज का दूसरा मुकाबला Ranchi में होने वाला है। इसको लेकर टिकटों की बिक्री शुरू हो गई है। टिकट खरीदने के लिए भारी भीड़ उमड़ पड़ी है। बता दें, क्रिकेट प्रेमी सुबह छः बजे से ही कतार में लगे हुए हैं। Jharkhand के विभिन्न जिलों से भी लोग पहुंच रहे हैं। सुबह छः बजे से लाइन में लगे हुए नीरज कुमार ने बताया कि लग्जरी टिकट पचपन सौ से लेकर छः हज़ार रुपये में मिल रही है। सुबह छः बजे से हम लाइन में लगे हुए हैं। उसने बताया कि टिकट खरीदते समय आधार कार्ड की एक फोटोकॉपी देना अनिवार्य है। बता दें, टिकट खरीदने के लिए महिलाओं और पुरुष के लिए अलग अलग लाइन है। पुरुषों के लिए टिकट खरीदने के लिए चार खिड़की उपलब्ध है, वहीं महिलाओं के लिए दो खिड़की उपलब्ध है। व्यवस्था बनाए रखने के लिए प्रशासन की तरफ से पैंतीस जवान तैनात किए गए हैं। बता दें, मैच की टिकट आठ अक्टूबर तक बिक्री की जाएगी। टिकट काउंटर सुबह नौ बजे से लेकर चार बजे तक खुली रहेगी। Jharkhand के पारा शिक्षकों के आकलन परीक्षा के आवेदन की आखिरी तारीख सात अक्टूबर तक। राज्य सरकार की ओर से सहायक अध्यापक पारा शिक्षकों के मानदेय में बढ़ोतरी के लिए आकलन परीक्षा लेने का प्रावधान स्पष्ट कर दिया गया है। इस आकलन परीक्षा के आयोजन की जिम्मेदारी Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक को दी गई है। जैक की ओर से यह परीक्षा लिए जाने के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं। इस आवेदन की अंतिम तारीख कल यानी सात अक्टूबर है। ऐसे में जिन पारा शिक्षकों ने अब तक आवेदन नहीं किया है वे कल तक आवेदन दे सकते हैं। जैक की ओर से आवेदन करने की तारीख में बढ़ोतरी नहीं की जाएगी। ऐसे में बिना देर किए कल तक आवेदन जमा किया जा सकता है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से जारी नोटिफिकेशन में ऑनलाइन आवेदन की बात कही गई है। Ranchi जिला प्रशासन में सोशल साइंस या साइकोलॉजी के लिए नौकरी। अगर आपके पास सोशल वर्क, साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी में पीजी स्नातक की डिग्री है तो Ranchi जिला प्रशासन की यह नौकरी आपके लिए ही है। बता दें, इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। Ranchi जिला प्रशासन समेकित बाल संरक्षण योजना के तहत विभिन्न पदों पर नियुक्ति के लिए आवेदन आमंत्रित कर रहा है। Ranchi जिले में संचालित संप्रेक्षण गृह के लिए एक भंडारपाल सह लेखापाल की नियुक्ति होनी है। इसी के लिए दिए गए फॉर्मेट में बहाली की जाएगी। Ranchi जिला प्रशासन के जिस बाल संरक्षण शाखा के समेकित बाल संरक्षण योजना के तहत नियुक्ति होनी है उसमें चयनित उम्मीदवार को प्रति माह पंद्रह हजार एक सौ तेईस रुपये मिलेंगे। जिला प्रशासन की ओर से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक लेखापाल के लिए कॉमर्स के साथ ग्रेजुएशन कर चुके कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। हाथी के बच्चे की मौत, वन विभाग ने किया था रेस्क्यू। लातेहार जिला के बरवाडीह प्रखंड अंतर्गत कोयल नदी से वन विभाग द्वारा रेस्क्यू किए गए हाथी के बच्चे की बुधवार की रात को मौत हो गई। नवजात को वायरल बुखार हो गया था। मौत को लेकर वन्य जीव प्रेमी दुखी हैं। ज्ञात हो कि झुंड से बिछड़े हाथी के इस नवजात शिशु को बीते 10 सितंबर को पलामू टाइगर रिजर्व के मंडल ने कोयल नदी से बरामद किया था और बेतला नेशनल पार्क में रहकर इसकी देखभाल की जा रही थी। जानकारी के अनुसार कोयल नदी में बहने के दौरान हाथी के इस बच्चे को काफ़ी चोट लगी थी। चिकित्सकों के द्वारा उनका इलाज किया जा रहा था। हाथी के बच्चे को प्रतिदिन दूध और केला दिया जा रहा था। दो लाख का इनामी पीएलएफआई एरिया कमांडर सोनू गिरफ्तार। राजधानी Ranchi के एयरपोर्ट थाना क्षेत्र के रिंग रोड के किनारे बसे गांव टोनको में पुलिस ने छापेमारी कर चाईबासा जिले के दो लाख रुपए के इनामी पीएलएफआई उग्रवादी व एरिया कमांडर सोनू मांझी और उनके एक अन्य साथी वासु कांडुलना को एक साथ गिरफ्तार कर लिया है। Ranchi के वरीय पुलिस अधीक्षक कौशल किशोर को मिली गुप्त सूचना पर हटिया डीएसपी राजा कुमार मित्रा के नेतृत्व में गठित टीम ने छापेमारी की है। इस गिरफ्तारी टीम में एयरपोर्ट थाना प्रभारी आनंद प्रकाश सिंह, डोरंडा थाना प्रभारी रमेश कुमार, तुपुदाना थाना प्रभारी मीरा सिंह एवं एसएसपी मौजूद थे। चतरा में नक्सलियों के नाम पर रंगदारी वसूलने वाला गिरोह गिरफ्तार। चतरा जिला पुलिस ने नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के नाम पर रंगदारी वसूलने वाला एक आपराधिक गिरोह का उद्भेदन किया है। पुलिस ने गिरोह के चार सदस्यों को हथियार के साथ गिरफ्तार किया है। उनके पास से घटना में प्रयुक्त होने वाले एक स्कॉर्पियो, एक बाइक और कुछ हथियार भी बरामद किए गए हैं। इन अपराधियों ने 10 अगस्त की रात्रि टंडवा थाना क्षेत्र में निर्माणाधीन गेरुआ पुल के संवेदक से रंगदारी के रूप में 20 लाख रुपए की मांग करते हुए निर्माण कार्य में लगे मजदूरों एवं कर्मियों का अपहरण कर मारपीट किया था। अपराधियों ने कर्मियों के मोबाइल छीन लिए थे। बाद में उन सभी कर्मियों को मुक्त कर दिया गया था। इसी प्रकार 21 सितंबर को इसी थाना क्षेत्र के ग्राम उड़सू मोड़ के पास AK and wicket construction company में से माओवादी उग्रवादी के नाम पर लेवी की मांग की गई थी। Jharkhand में 11 अक्टूबर तक बारिश। Ranchi मौसम केंद्र ने 6 और 7 अक्टूबर को भी Jharkhand में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्जे की गर्जन और वज्रपात की संभावना जताई है। इसको लेकर चेतावनी भी जारी की गई है। मौसम विभाग की माने तो Jharkhand के विभिन्न जिलों में 11 अक्टूबर तक हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होने की संभावना है। इस दौरान विभाग ने गर्जन और वज्रपात की संभावना जताई है। हालांकि तेज बारिश होने की संभावना कम है। बता दें, Jharkhand की राजधानी Ranchi में गुरुवार को सुबह से ही आसमान में बादल छाए हुए हैं। आज भी बारिश होने की संभावना है। बिट्टू सिंह ने पलामू के अग्रवाल बंधु को फिर धमकाया। पलामू पुलिस का अपराधियों पर जोर नहीं है। रंगदारी और गुंडाई करने वाले अपराधियों पर ध्यान ही नहीं दे रही। 20 अगस्त को अपराधी बिट्टू सिंह ने सीमेंट व्यवसायी अग्रवाल बंधु अनिल कुमार अग्रवाल और सुनील कुमार अग्रवाल से 50 लाख रुपए की रंगदारी मांगी थी। अग्रवाल बंधुओं की दुकान के सामने फायरिंग कर चेतावनी भी दी गई थी। इस घटना के बाद न तो डीएसपी और न ही एएसपी परिवार से मिलने गए और न ही किसी अपराधी की गिरफ्तारी हुई। नतीजतन रंगदार सुधीर सिंह उर्फ बिट्टू सिंह का हौसला बुलंद है। एक बार फिर अग्रवाल बंधुओं से 50 लाख रुपए की मांग की है। इसके विरोध में हैदरनगर के व्यवसायी सड़क पर उतरकर विरोध कर रहे हैं।
जमशेदपुर में दुर्गा प्रतिमा का विसर्जन। जमशेदपुर शहर समेत पूरे जिले में हर्षोल्लास से मां दुर्गा की प्रतिमाओं का विसर्जन हो गया। स्वर्ण रेखा व खरकई नदी के अलावा डिमना लेक समेत 36 बड़े घाटों पर श्रद्धालुओं ने अबीर गुलाल खेलकर धूमधाम के साथ जिले की पाँच दुर्गा प्रतिमाओं का विसर्जन किया। इस दौरान शहर में करीब 3000 पुलिस के जवान नदी घाटों के अलावा शहर में चप्पे चप्पे पर तैनात थे। फायर ब्रिगेड की दमकल, एंबुलेंस, गोताखोर, वज्रवाहन भी तैनात किए गए थे। विसर्जन के दौरान मौसम विभाग ने भारी वर्षा होने की संभावना भी जताई थी, जिसे लेकर जिला प्रशासन ने नदी घाटों पर क्रेन की भी व्यवस्था की थी। राशन कार्ड बनने के 90 दिनों के बाद से उठा सकेंगे राशन। सरकार समय समय पर कई लोक कल्याणकारी योजनाओं को लागू करते रहती है, जिसका फायदा आम आदमी को समय पर मिलता रहता है। लेकिन इसमें भी कई बार अनियमितता की शिकायत आते रहने पर कुछ नियम कानूनों का समय के साथ बदली भी रहती है। उन्हीं में से एक है गरीब और वंचित लोगों के लिए बनी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम। बता दें, इस कानून का फायदा लोगों से सस्ते खाद्य पदार्थ उपलब्ध कराने में किया जाता है। कोरोना के दौर में इसका लाभ नियमित राशन कार्डधारियों के अलावा अन्य वंचित लोगों को खूब मिला है। सरकार ने नए राशन कार्ड बनाने में आंशिक संशोधन किया है। नए नियम के अनुसार अब लाभुक राशन कार्ड बन जाने के नब्बे दिनों के बाद ही उसकी मदद से राशन का उठाव कर पाएंगे। पहले की व्यवस्था के अनुसार कार्ड बनने के तुरंत बाद से ही राशन मिलना चालू हो जाता था, लेकिन इसमें अब समय लग रहा है। सीबीएसई दसवीं बारहवीं परीक्षा का शेड्यूल जारी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड 2022-23 शैक्षणिक बैच के लिए 15 फरवरी 2023 से कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा आयोजित करेगा। रिपोर्ट के अनुसार सीबीएसई के अधिकारियों द्वारा दिसंबर 2022 तक एक डिटेल शेड्यूल चालू करने की उम्मीद है। एक बार जारी होने के बाद छात्र बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट cbse.nic.in से अपनी डेट शीट डाउनलोड कर सकते हैं। बोर्ड इस साल कक्षा 10 और 12 की बोर्ड परीक्षा एक ही पाली में आयोजित करेगा। Jharkhand में मेडिकल कॉलेजों में जल्द शुरू होगा एडमिशन। Jharkhand के मेडिकल कॉलेजों में बैचलर कोर्सेस में एडमिशन की प्रक्रिया 10 अक्टूबर से शुरू होने जा रही है। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने एडमिशन काउंसलिंग का शेड्यूल जारी कर दिया है। इस शेड्यूल के आधार पर ही Jharkhand के मेडिकल कॉलेजों में भी एडमिशन लिया जाता है। राज्य के मेडिकल कॉलेजों में सेंट्रल कोटा और स्टेट कोटा दोनों में एडमिशन लिया जाता है। Jharkhand कोटा के तहत एडमिशन के लिए Jharkhand combined examination board council आयोजित करती है। बता दें, Jharkhand के मेडिकल कॉलेजों में स्टेट कोटा के तहत एमबीबीएस में Ranchi रिम्स में 148 सीटें हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.